वीडियो क्लास में हम एक new button close test को discuss करेंगी और यह close test सभी banking exams के लिए और सभी SSE exams के लिए काफी important रहेगा हम कुछ basic tricks सीखेंगे close test को solve करने की और इस पूरे video class को आप ध्यान से देखें तभी आपको इस सारी समझ में आएंगी तो चलिए शुम्हात करते हैं देख यह है एक टेस्ट और काफी इंपोर्टेंट ये क्लोज टेस्ट है तो क्लोश टेस्ट में ने होता है जीतने भी सिलर्स है क कभी भी क्लोस टेस्ट को जैसे ही आप पढ़ते हैं वैसे ही सॉल्व करना शुरूर नहीं करना चाहिए पूरा close test पढ़िये और यदि आपको लगता है कि time नहीं है तो कम से कम 50% close test आप जरूर पढ़िये और इसके थुरू आपको close test का idea लगे गए close test की theme क्या है close test का tone क्या है close test का topic क्या है किस बारे में इसमें बात हो रही है ठीक है तो इस तरीके से इनको करना है और कुछ tricks मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर देखे यह से यह filler है ठीक है तो इसका जो बगलबाला word है यह जो word है और यह जो word है इस word को आपको इसके साथ correlate करके जरूर देखना है यहाँ पर जो blank है इसके साथ left hand side में यह word है और right hand side में जो word है तो यहाँ से आपको एक fair idea लगता है कि किस तरीके से close test किया जा सकता है क्योंकि यहाँ पर यदि noun है तो फिर adjective आएगा यह अभी मैं बताऊंगा कि कैसे करना है आपको यहाँ पर proposition है कुछ particular words होते हैं जो particular words के साथ ही match होते हैं तो proposition के through भी आपको idea लग सकता है कि कौन सा word यहाँ पर appropriate रहेगा तो यहाँ से मैं पढ़ता हूँ the interim result of Sunday presidential election in the Maldives have given the joint opposition candidate Ibrahim Mohamed Soli a victory इस question में हम क्या बता रहे हैं इस question में हम यह बता रहे हैं कि Sunday का जो result आया है presidential election का और यह elections मौलदीप में हुए है the interim result of Sunday Sunday's presidential election in the Maldives have given the joint opposition candidate joint opposition के candidate कौन है Ibrahim Mohamed Soli तो इनकी क्या हुई है victory हुई है victory यहाँ पर क्या है एक noun है यह किसी भी चीज़ का एक नाम है ठीक है तो victory के बगल में क्या word आएगा victory के बगल में adjective word आएगा यहाँ पर एक adjective चाहिए आपको जो इस noun को modify कर सके और ऐसा adjective चाहिए जो victory word के साथ naturally जाता है अब देखते हैं इसके option desired, hopefully, soft और stilly देखे, hopefully नहीं होगा क्योंकि यह adverb है soft नहीं होगा, stilly नहीं होगा soft भी एक adjective है लेकिन soft victory नाम की कोई चीज़ नहीं होती अब दो word आपके सामने बचे desired और resounding desired का मतलब क्या है कि जिसकी आपने एक्छा की थी desired victory desired victory, देखे, हर हर victory, जो भी contest करता है election के लिए, वो desire करेगा कि उसको, उसको जीत मिले desired victory, एक common word होगा यहाँ पर, लेकिन हम यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि उसको एक शांदर victory मिली है उसको, उनको एक शांदर victory मिली है, तो यहाँ पर resounding कहना ज़्यादा appropriate होगा तो यहाँ पर आपका आँसर क्या होगा, resounding यहाँ पर, अब देखिए, यहाँ पर भी एक noun है, अब्दुल्ला यमीन ठीक है, तो अब्दुल्ला यमीन को इन्होंने हराया है, इब्राहिम मुहमर सोली ने, और यह हारे हैं, और इब्राहिम जो है, वो जीते हैं, ठीक है victory in the direct contest जो इनकी contest था, जो इनका competition था, वो किस से था अब्दुल्ला यमीन से, तो अब्दुल्ला यमीन proper noun है, यहाँ पर क्या चाहिए, noun से पहले हम क्या लगाते हैं, adjective लगाते हैं, तो अब्दुल्ला यमीन से पहले हम किस adjective को लगाएंगे, क्या हम healthy लगाएंगे healthy अब्दुल्ला यमीन कोई sense बन रहा है इसका, नहीं बन रहा letter मतलब बाद वाला कोई sense नहीं बन रहा, incumbent, culprit और obligatory culprit का मतलब अपरादी होता है तो अब्दुल्ला यमीन अपरादी है ऐसा हम यहाँ पर नहीं बोल लगाएं healthy है, एक healthy participant से completion करेंगे, इसका कोई sense नहीं बन रहा है तो सही answer क्या होगा, देखे इनका जो election हुआ है वो किस से हुआ है, जो incumbent अब्दुल्ला यमीन है, जो already हुआ हुआ व्यक्ति है, वो पहले office में था, वो पहले charge में था ठीक है, अब उसको replace किया जाएगा जीते हुए व्यक्ति के द्वारा तो जो व्यक्ति office में होता है जो व्यक्ति charge में होता है उसको हम बोलते है incumbent incumbent यहाँ पर आपका एक सही answer होगा, incumbent एक adjective है, incumbent अब्दुल्लायमी जो office में होता है जो charge में होता है, उसको हम बोलते है incumbent ठीक है, इस तरीके से इनको logically in questions को करना होता है close test में, the final result will be published by the election commission by September 30 and the current government will according to procedure hand over अब देखिए, इसमें आगे क्या है, कि final result जो है वो election commission को जोड़ा publish किये जाएंगे कब तक publish किये जाएंगे September 30 तक, यहाँ पर एक word, एक proposition लगा है by September 30 by September 30 का मतलब होता है not later than, उसके आगे नहीं, उससे पहले या उस तक तो by September 30 का मतलब है कि 30 तारीक तक या 30 तारीक से पहले, not later than by का मतलब होता है not later than ठीक है, current government will according to procedure hand over अब जो current government है वो किस चीज को hand over करेगी hand over मतलब दूसरे व्यक्ति को देगी, जो जीता हुआ है क्या उसको charge देगी क्या उसको throne देगी, क्या उसको key देगी क्या उसको victory देगी, क्या उसको obligation देगी देखे, throne क्या होता है throne होती है, राज सिहासन या राजगदी, तो राजगदी या throne का जो word का हम यूज करते हैं, वो kingdom के sense में हम यूज करते हैं, राजा महराजाओं के sense में यूज करते हैं, तो राजा महराजाओं की या रियासतों की बात तो नहीं हो रही है इस passage में इस passage में तो democracy की बात हो रही है और democracy में जो elections होते हैं उसकी बात हो रही है तो throne कहना गलत होगा ठीक है? keys hand over keys, hand over keys हम तब करते हैं जब अपना मकान हम बेच देते हैं किसी विक्ति को या किराय का मकान से हम दूसरे दूसरे मकान में जाते हैं तो हम उसकी keys मकान मालिक को दे देते हैं तो keys तो बिलकुल ही गलत होगा hand over victory कहना senseless होगा hand over obligation कहना senseless होगा तो एक ही word बचा यहां पर charge hand over charge और November 17 ठीक है? तीस तरीक के result आएगा और government जो incumbent government है वो November 17 चार्ज को hand over कर देगी अब यहां पर क्या word आएगा अब यहां पर देखिए मैंने बताया था आपको कि जो बगल में जो words हैं adjoining words हैं जैसे have और in इसके साथ इस word को आपको correlate करना है have का मतलब यह है कि यहां पर third form आएगी in के साथ कौन सा word जो सकता है dealt signal indemnify अशर में के बल अशर वर्ड यहां पर जो सकता है क्योंकि अशर के साथ हम in proposition का use करते है और अशर में ed भी लगा हुआ है तो यहां पर अशर वर्ड पूरी तरीके से justify हो रहा है कि हैप के साथ यहां पर third form चाहिए आपको और एक ऐसा word चाहिए जिसके साथ in आए तो अशर इन का मतलब क्या है अशर इन का मतलब है किसी change की शुरुआत करना जो कि Maldivian voters ने यहां पर की है तो अशर इन कहना यहां पर एकदम सही होगा अशर इन change change के sense में हम इस word को use करते हैं अशर इन आप फिप्ट में देखिए फिप्ट में आपके adjoining words कौन से हैं off तो off के साथ कौन सा word in message जा सकता है off के साथ के बल regardless जा सकता है क्योंकि हम बोलते हैं regardless of regardless of का मतलब है कि इस चीज़ को ignore करते हुए इस चीज़ को यदि हम नहीं भी माने तो भी ये चीज़ सही होगी जैसे यदि मैं बोलूँ कि everybody will be given a chance regardless of their gender इसका क्या मतलब है कि हर वेक्ती को chance दिया जाएगा चाहे उनका gender कुछ भी हो चाहे वो male हो या female हो तो regardless का ये मतलब होता है regardless के बाद हम off लगाते हैं तो यहाँ पर सही answer होगा तो मालदी भी इनके पास celebrate करने का एक मौका है एक chance है और इस election के completion के बाद तो यह simple passage है simple close test जदा tough passage यह नहीं है और IVPS clerk में, pre में, means में इस तरह के passage आप से पूछे जा सकते हैं simple logic आपको apply करना होता है close test में और जो filler होते हैं, जो blank होते हैं बगल वाला word आपको देखना होता है और बगल वाले word के साथ blank को आपको correlate करना होता है part of speech की knowledge भी इसमें काम आती है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि कौन सा word noun है और यह नहुन है तो noun के साथ adjective जाएगा यह आपको पता होना चाहिए कहां पर adverb आएगा किस word के साथ कौन सा proposition naturally जाता है यह भी इसमें आपको देखना होता है जैसे आपको मैंने बताया है कि regardless के बाद off आता है अशर के बाद in आता है तो इन सारी tricks को यदि आप apply करते हैं तो किसी भी close test को आप आसानी से कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर मैंने इस close test को explain किया है इसका feedback आप जरूर मुशे ग्रूप में दीजिएगा और कोई भी comment है कुछ भी चीशेर करना चाते हैं तो इन numbers के थूरू मुझसे आप contact का सकते हैं तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से मिलूँगा next video class में Thank you